नमस्कार, मैं हूं रेणु कुमारी, Public Asia में आपका स्वागत है। नेपाल में शुक्रवार देर रात आए 6.4 तीव्रता के विनाशकारी भूकंप के बाद 250 से ज्यादा लोगों के हताहत होने की पुष्टि हुई है। काठमांडू पोस्टर ने जारी रिपोर्ट में यह जानकारी दी है। राष्ट्रीय भूकंप निगरानी और अनुसंधान केंद्र के अनुसार नेपाल में भूकंप के तेज झटके कल रात ग्यारह बजकर सैंतालीस मिनट पर महसूस किए गए थे, जिसका केंद्र जजरकोट जिला था। रिएक्टर पैमाने पर भूकंप की तीव्रता 6.4 मापी गई थी। बता दें, इसे लेकर प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल ने सुरक्षा निकायों का तत्काल बचाव और राहत के निर्देश दिए हैं। प्रधानमंत्री ने तीनों सुरक्षा एजेंसियों को तुरंत बचाव और राहत कार्यों में शामिल होने का निर्देश दिया है और आपदा पर दुख व्यक्त किया है। बता दें, प्रधानमंत्री कार्यालय से एक्स पर एक पोस्ट में कहा गया कि प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल ने शुक्रवार रात आए विनाशकारी भूकंप में जान माल के नुकसान पर गहरा दुख व्यक्त किया है और तत्काल बचाव और राहत के लिए सभी तीन सुरक्षा निकायों को तैनात किया है। इस पर जाजरकोटा जिला पुलिस उपाध्यक्ष संतोष रोका ने कहा कि शनिवार तड़के तीन बजे तक प्राप्त रिपोर्ट के अनुसार जाजरकोट और पश्चिमी रुकुम में भूकंप से सबसे ज्यादा नुकसान हुआ है। अकेले जाजरकोट में बावन लोगों की मौत हुई है और पचपन से अधिक लोग घायल हो गए हैं। उनमें से पांच को सुरखेत के कर्णाली प्रांत अस्पताल ले जाया गया है, जबकि अन्य का जिले के विभिन्न चिकित्सा संस्थान में इलाज चल रहा है। मामले में रोका ने बताया कि मृतकों में नलगढ़ नगर पालिका की उप महापौर सरिता सिंह भी शामिल हैं। इसके अलावा बरेकोट ग्रामीण नगर पालिका के जिले के रमीडांडा में 44 लोगों की मौत हो गई और अन्य 70 घायल हुए हैं। इसी प्रारंभिक आंकड़ों के मुताबिक पश्चिमी रुकुम में मरने वालों की संख्या 36 तक पहुंच गई है। पश्चिम रुकुम जिले के पुलिस उपाध्यक्ष नमराज भट्टराई ने मृतकों की संख्या में जानकारी दी है। अर्थविस्कोट नगर पालिका में 36 लोगों के मरने की सूचना है और सानी भेरी ग्रामीण नगर पालिका में आठ और लोगों की मौत हुई है। जिले के सभी सुरक्षा बलों को खोज और बचाव कार्य में लगाया गया है। आपको बता दें, इससे पहले 22 अक्टूबर को सुबह सात बजकर उनतालीस मिनट पर काठमांडू घाटी को आसपास के जिलों में भूकंप के तेज झटके लगे थे। रिएक्टर पैमाने पर भूकंप की तीव्रता 6.1 तीव्रता मापी गई थी, लेकिन क्षति या हताहत की कोई रिपोर्ट नहीं। आपदा के बाद आकलन रिपोर्ट में कहा गया है कि नेपाल दुनिया का ग्यारहवां सबसे अधिक भूकंप प्रभावित देश है।